Hello guys, welcome to our channel. आपका आप ही के चैनल में स्वागत है जी। तो आज हम बात करेंगे एक I P O के बारे में। जैसा आपके सामने है, के टू इंफ्राजेन लिमिटेड द्वारा I P O announce किया गया है। तो आज हम इस कंपनी की बेसिक डिटेल और I P O के बारे में डिस्कस करेंगे। तो चलिए करते हैं वीडियो की शुरुआत और आपको बताते हैं आज के टॉपिक के बारे में। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं या इस तरह की रेगुलर वीडियो चाहते हो तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और ये जो वीडियो है वो पेड प्रमोशनल नहीं है। अगर आप इस कंपनी में as a I P O invest या अप्लाई करते हो तो जो भी कंपनी का बिजनेस है या टर्म एंड कंडीशन है उनको आप चेकआउट करके फिर आप अप्लाई कर सकते हैं। और इसके अलावा अगर आप भी चाहते हो किसी अनदर कंपनी या I P O में इन्वेस्ट करना तो किसी भी आप थर्ड पार्टी ऐप या वेबसाइट जो रजिस्टर्ड हो स्टॉक एक्सचेंज से उसके थ्रू आप अप्लाई कर सकते हैं। हाँ जी, तो चलिए करते हैं स्टार्ट। जैसा आपके सामने है, अकॉर्डिंग टू डाटा जो ये कंपनी है वो इस्टेब्लिश हुई दो हज़ार पंद्रह में, जो कि एक इंजीनियरिंग प्रोक्योरमेंट कंस्ट्रक्शन कंपनी है। पहले इस कंपनी का जो नेम था वो था K two power gen private limited. जी हाँ, और अकॉर्डिंग टू डाटा मार्च दो हज़ार चौबीस तक नंबर ऑफ एम्प्लॉयज़ की जो संख्या रही है वो इकसठ रही है जी। तो ये आप देख सकते हैं। और अगर बात करें कि यहाँ पे दिए गए हैं, इन्होंने आठ भारत के आठ राज्यों में जो अपनी सर्विसेज हैं वो दी हैं, वो उत्तर प्रदेश, राजस्थान, मध्य प्रदेश, कर्नाटक, हरियाणा, पंजाब, गुजरात, दिल्ली जी। और यहाँ पे इनकी क्या क्या सर्विसिंग है उनकी इंफॉर्मेशन यहाँ पे दी गई है, तो ये आप देख सकते हैं। और बाकी जो डिटेल है आप इनके ऑफिशियल वेबसाइट पर जाके चेकआउट कर सकते हैं। अब हम डायरेक्ट आते हैं I P O में। जी हाँ, I P O की बात करें तो इन्होंने जो प्राइस रेंज फिक्स की है वो एक सौ ग्यारह से लेके एक सौ उन्नीस तक की है। इन्वेस्टमेंट बेस्ड है क्वांटिटी पे, मिनिमम क्वांटिटी रिक्वायर्ड है एक हज़ार दो सौ, उस हिसाब से मिनिमम इन्वेस्टमेंट रिक्वायर्ड है एक लाख तैंतीस हज़ार दो सौ और मैक्सिमम है एक लाख बयालीस हज़ार आठ सौ जी। और कब से कब तक अप्लाई कर सकते हैं? अट्ठाईस मार्च से लेके तीन अप्रैल तक। टाइमिंग सुबह दस से लेकर शाम पाँच बजे तक। फेस वैल्यू दस रुपये पर इक्विटी शेयर। अगर शेयर मिलते हैं तो उनका अलॉटमेंट फाइनल होगा चार अप्रैल तक, ना मिलने पर रिफंड होगा पाँच अप्रैल तक। शेयर मिलने पर डीमैट अकाउंट में ट्रांसफर होंगे पाँच अप्रैल तक और उनकी लिस्टिंग होगी आठ अप्रैल तक जी। तो ये आप देख सकते हैं। उसके बाद ये कंपनी की ऑफिस ये प्रोस्पेक्टस है। तो यहाँ पर जब भी आप किसी कंपनी में अप्लाई करते हो तो या I P O में इन्वेस्ट करते हो तो एक बार कंपनी का प्रोस्पेक्टस जरूर रीड आउट करें, क्योंकि कंपनी इसमें आपको कंपनी की फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन के साथ साथ नॉन फाइनेंशियल थिंग्स भी आपको मिलेंगी जो आपके लिए ज़रूरी रहेंगी। और यहाँ पर आके आप कंपनी की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाके चेकआउट कर सकते हैं। यहाँ पर कंपनी के बारे में, इन्वेस्टर के बारे में, सर्विसिंग के बारे में पूरी डिटेल से आप इंफॉर्मेशन ले सकते हो। उसके बाद आप चाहो तो अप्लाई करना चाहो कर सकते हैं।
जी, तो ये थी बेसिक डिटेल आज के टॉपिक से रिलेटेड। होप सो ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रही होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और शेयर आप कर सकते हैं। कुछ पॉइंट अगर मिस रहा तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। और प्रोस्पेक्टस और वेबसाइट दोनों का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां जाकर आप चेकआउट कर सकते हैं। आज के लिए thank you for watching.